प्रकाष जी है अगले कालर स्वागत है आपका हण जी सर, नमस्कार, सर। जी धाक्ठ नामoster साहब आपकर, जी स्वागत है आपका जाहिन, जी नमस्कार नव साथ आपकर, जी सुझापिल टृपल गव्न हार्दर्ष सिंसी करता, कर नहीं कर नहीं कि अर्म है घार जोड़ों में दर्द लटकी हमारे एक साह से वाकर रहा है कि अधिर में दर्द घार्ड रहता है रात को बर पंख्रा कोलने तो अधिक आते छुर्दी नुम होता सडी हो गई है अब ये च्चे महीने से हो रहा ठाथ? पहले नहीं होता था कुछ हमारा कोई नस्खालिया अपने बताया हुआ? नए नए पहले बार हमने पॐन तिया है को हम पीज़ी में आपको देखते हैं तो बहुत बढ़िया आप बताते हैं तो इसलिए हमने आज अउन की आपको छीक तेंट देखिए मैं कितना बताता हूँ एक गौन के बारे में जो जिसे हम गौन सिया कहते हैं ये बुजर्गों के लिए सोना है आप जैसे हमारे उमर वालों के लिए आप जैसे मिल जाए तो यह गौंध है जो काले रंग का होता है इसलिए सिया कहते हैं लेकिन नकली बहुत मिलता है असली आप खरीद लें और दो चुटकी सुबा खाएं दो चुटकी शाम खाने के बाद दूद्या पानी से देखिए यह चुटकी है दो चुटकी बरके आप खाएं दि जी आपका नाम राजेश जी बताएं सर राजेश जी मदर है ठीक है उनको जो नीन नहीं आती आपको और कम जोड़ी बहुत जाना है पुए नुस्का वद्वादी ठीक है सर देखें लिख लीजे आप नुस्का आपकी वालदा व्रूदर गयों उनके बहुत कम है रिखिए अलसी 100 ग्राम और आवला 100 ग्राम आवला सुका हुआ मिलता है अलसी 100 ग्राम, आवला 100 ग्राम, खशगाश 100 ग्राम और धनिया 100 ग्राम अलसी, आमला, खशखाश और धनिया सौ सो ग्राम लेकर पॉडर बना लें और चूरन बना लें और इसका एक चमच खिलाया करें रात को सो तिस हमें नमक जैतून के पानी से नमक जैतून एक विशेश नमक है जो दो चुटकी नमक जैतून असली नकली मत लें लेना, असली नकली बहुत मिलता है असली नमक जैतून, दो चुटकी, एक गिलास पानी में मिलाएं और इस पानी से उन्हें रात को सोते वक्त खिलाया करें और ये निसका दिन में दो बार भी दे सकते हैं असले एक बार दीजे, एक बार फाइदा होने लगे तो फिर दो बार देने की जुरुत नहीं और आपको कम फाइदा लगे तो इसे दो बार दे सकते हैं जी